नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल स्वागत करती हूं आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। यहाँ पर हम पशु परिचर की साइंस के लिए एक टॉपिक कवर करने वाले हैं जिसका नाम है भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। सिर्फ इन क्वेश्चंस को कर लीजिए, एग्जाम में भौतिक रासायनिक परिवर्तन का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर वन के साथ। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहलाता है भुजा चूना, बिना भुजा चूना, नीला थोथा या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले तो इनके फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है आपका सी ए ओ एच का होल टू, जिसको हम क्या कहते हैं, भुजा चूना कहते हैं। आंसर आएगा अपना ऑप्शन अ। बिना भुजा चूना आपके क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ। नीला थोथा जो है उसको हम कहते हैं copper sulphate C U S O four dot N H two O. ये आपके क्या है, नीला थोथा है। ठीक, तो आंसर आ जाएगा अपना ऑप्शन अ। अगला क्वेश्चन देखिए नंबर टू, संक्षारण प्रदर्शित करता है एक उपचयन प्रतिक्रिया, अपचयन प्रतिक्रिया, विस्थापन प्रतिक्रिया या वियोजन प्रतिक्रिया। देखो संक्षारण क्या होता है, जैसे मान लो कोई भी लोहे का गेट है उस पर पेंट मत करो और उसको ऐसे ही लगा दो, या कोई भी लोहे की वस्तु है उसको बाहर खुला छोड़ दो, तो थोड़े टाइम के बाद क्या होगा कि जो आपकी लोहा है उस पर जंग लग जाती है, तो जो धातुएं खराब हो जाती है नमी, आर्द्रता, वायु इनकी उपस्थिति में, तो उसको ही हम कहते हैं संक्षारण। अब इसमें क्या हो रहा है, जो आपके लोहा है वो ऑक्सीजन और नमी के साथ रिएक्ट कर रहा है और आपके आयरन ऑक्साइड का निर्माण कर रहा है। तो ऑक्सीजन क्या हो रही है, इस आयरन के अंदर जुड़ रही है, और ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है, और ऑक्सीकरण को ही हम क्या कहते हैं, उपचयन। तो यह कैसी प्रतिक्रिया है, एक उपचयन प्रतिक्रिया है। ठीक है, आंसर आएगा ऑप्शन अ। अपचयन में क्या होता है, ऑक्सीजन निकलती है और हाइड्रोजन जुड़ता है, उसको कहते हैं अपचयन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया में क्या बताया था मैंने आपको कि अगर कोई एक यौगिक है उसमें कम अभिक्रियाशील जो धातु होती है उसको अधिक अभिक्रियाशील जो तत्व है वो क्या कर देता है, यहाँ पर विस्थापित कर देता है। जैसे कि कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन के अंदर हम क्या डाल देते हैं, मान लीजिए लोहे की कीलें डाल देते हैं। अब आयरन क्या है, ज्यादा अभिक्रियाशील तत्व, कॉपर क्या है, कम अभिक्रियाशील, तो यहाँ पर ये इसकी जगह आ जाएगा F E S O four ferrous sulphate बन जाएगा और कॉपर अलग से निकल जाएगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं विस्थापन अभिक्रिया। वियोजन प्रतिक्रिया में क्या होता है, देखो कोई एक यौगिक है उसको हमने ऊष्मा दे दी, ताप दे दिया, सूर्य प्रकाश दे दिया, तो वो दो या दो से ज्यादा यहाँ पर उत्पादों में विभक्त हो जाता है, उसको हम कहते हैं वियोजन अभिक्रिया। ठीक है, तो अपना यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन अ। अगला क्वेश्चन देखिए नंबर थर्ड, अपचय उपचय अभिक्रिया के संदर्भ में किसी पदार्थ से हाइड्रोजन का निष्कासन क्या कहलाता है? विहाइड्रोजनीकरण, ऑक्सीकरण, निर्जलीकरण या फिर अपचयन। देखो अपचय उपचय अभिक्रिया का मतलब क्या है, इसको हम कहते हैं रेडॉक्स रिएक्शन। क्या कहा जाता है? रेडॉक्स रिएक्शन कहा जाता है। रेडॉक्स में क्या होगा, एक तत्व का तो क्या होगा, यहाँ पर एक पदार्थ का तो अपचयन होता है और दूसरे पदार्थ का उपचयन होता है, उसी को हम कहते हैं रेडॉक्स रिएक्शन। अब जिसमें ऑक्सीजन जुड़ रही है उसका तो ऑक्सीकरण होगा या उपचयन होगा, और जिसमें से ऑक्सीजन निकल रही है उसका क्या होगा, अपचयन होगा। अब आपसे क्या कहा है, इस रिएक्शन में हाइड्रोजन का निष्कासन क्या कहलाता है, तो हम यहाँ पर निर्जलीकरण या विहाइड्रोजनीकरण नहीं लगाएंगे क्योंकि रेडॉक्स रिएक्शन दे रखी है। तो हाइड्रोजन का निकलना यहाँ पर क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। आंसर आएगा अपना ऑप्शन ब। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए नंबर फोर। शुक्र ग्रह का वायुमंडल घने व सफेद पीले बादलों से बना है जो किसके बने हैं? नाइट्रिक अम्ल के, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के, सल्फ्यूरिक अम्ल के या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के? सबसे पहले इन सब के फॉर्मूले याद कर लो, एग्जाम के अंदर सीधा फॉर्मूला या रासायनिक नाम भी पूछा जाता है। तो देखो नाइट्रिक अम्ल आपका क्या हो गया, एच एन ओ थ्री, जिसको हम क्या कहते हैं, शोरे का अम्ल भी कहते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल, ठीक है, टॉयलेट क्लीनिंग के काम में आता है। सल्फ्यूरिक एसिड जिसको बोलते हैं हम यहाँ पर H two S O four, battery acid भी कहा जाता है इसको, सल्फ्यूरिक एसिड को। अब जो आपका शुक्र ग्रह है ना, उसका वायुमंडल घने सफेद पीले बादलों से बना है, वो किसके हैं, सल्फ्यूरिक एसिड के। आंसर आ जाएगा ऑप्शन स। ठीक, चले आगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के परिवर्तन में एक नया पदार्थ बनता है? भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन दोनों में या इनमें से कोई नहीं। सिंपल सा सीधा पूछा है आपसे, नया पदार्थ किसमें बनेगा। देखो पानी लिया, पानी को रूम टेम्परेचर पे रखा, वो द्रव अवस्था में है, उसको फ्रीज में रख दिया, वो जम गया, बर्फ बन गई, ठोस अवस्था में उसको वापस से रूम टेम्परेचर पे ले आओ, दोबारा पानी बन गया। तो कोई रासायनिक अभिक्रिया हुई नहीं, सिर्फ अवस्था में परिवर्तन हुआ। कोई नया प्रोडक्ट बना, ऐसा है कि पानी से दूध बन गया यहाँ पे? नहीं। लेकिन नया पदार्थ जो है वो आपके रासायनिक परिवर्तन में बनता है, उसमें कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है, रासायनिक संगठन में चेंज होते हैं, जिसकी वजह से नया प्रोडक्ट बनता है। जैसे मान लो कोई कच्ची सब्जियां है, आप लेकर आए घर पे, आपने उन सब्जियों को काटा, तो सब्जियों को काटने पे क्या कोई नई चीज बन रही है? नहीं। तो सब्जियों को काटना भौतिक परिवर्तन, लेकिन वही आपने उनको पका दिया, तो क्या आप पकी हुई सब्जियों से वापस से कच्ची सब्जियां ला सकते हो? नहीं ना, तो वो आपके रासायनिक परिवर्तन होगा फिर। ठीक, तो नया पदार्थ किसमें बनता है? रासायनिक परिवर्तन, केमिकल चेंज के अंदर। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ब।
ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी जंग रोकथाम की एक विधि है? क्रिस्टलीकरण, अवसादन, गैल्वनीकरण या इनमें से कोई नहीं। देखो जंग रोकथाम की विधि, अगर हमने लोहे को ऐसे ही खुला छोड़ दिया तो नमी, आर्द्रता, वायु इनकी वजह से क्या होगा, उस पर जंग लग जाएगी। लेकिन अगर वही हम उस पे पेंट कर दें लोहे के ऊपर तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगी ऑक्सीजन के और नमी के, तो उस पे जंग नहीं लगेगी। या उस पे हम ग्रीस लगा दें या उस पे जिंक की एक परत चढ़ा दें जिसको हम गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, गैल्वनीकरण कहते हैं, तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आती एयर के और उससे उसमें जंग नहीं लगती। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा? गैल्वनीकरण, ऑप्शन सा आंसर आएगा। ठीक, चले आगे। अगला है, निम्न में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? लकड़ी के लट्ठे को छोटे टुकड़ों में काटना, लकड़ी जलाना, फलों का पकना, भोजन पकाना। कौन आपके भौतिक परिवर्तन है? देखो भोजन को पका दिया तो क्या बिना पका हुआ भोजन वापस ला सकते हो? नहीं, यहाँ तो कोई केमिकल रिएक्शन हो गई, नया पदार्थ बन गया, यानी कि रासायनिक परिवर्तन। फलों को पका दिया, पके हुए फलों से कच्चे फल वापस ला सकते हो? नहीं ना, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया हो गई, ये भी रासायनिक परिवर्तन। लकड़ी को जला दिया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गई और कोयला बन गया वहां पे, है ना, लकड़ी को जलाने पर छोटे छोटे, तो क्या जली हुई लकड़ी से वापस पुरानी लकड़ी ला सकते हो? नहीं। तो यहाँ पर भी क्या हुआ, एक केमिकल रिएक्शन हुई, ये भी रासायनिक परिवर्तन हुआ। तो भौतिक परिवर्तन क्या है? आपने सिर्फ क्या किया, उनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया, कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है, तो वो आपके आ जाएगा भौतिक परिवर्तन। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेकिंग उद्योग में कौन से कवक का इस्तेमाल किया जाता है? ब्लैक मोल्ड, ईस्ट, मशरूम या मोरेल। अगर हम बात करें बेकिंग उद्योग की तो देखो ये जो आपके वड़ा पाव आता है या फिर जो डबल रोटी आती है, इनमें इस पाव को फुलाने के लिए एक कवक का प्रयोग करते हैं, ईस्ट। वो आपके कौन है? ईस्ट है, जिसका नाम क्या है? सेकेरोमाइसिस सेरेविसी। सेकेरोमाइसिस सेरेविसी कवक का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि जीवाणु और कवक ये हमेशा हमारे लिए हानिकारक ही है। कुछ जीवाणुओं का, कवकों का हमारे डेली रूटीन में प्रयोग में लिए जाते हैं ना, जो कि हमारे लिए लाभदायक होते हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे दूध से अपन दही बनाते हैं तो उसमें लैक्टोबैसिलस जीवाणु होता है। अब बैक्टीरिया है लेकिन वो हमारे लिए अच्छा है ना, उसी की प्रेजेंस में तो दही बन रहा है, तो और दही क्या एक पौष्टिक पदार्थ है।
तो यहाँ पर कौन सा ईस्ट हो गया? सेकेरोमाइसिस सेरेविसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीला थोथा रासायनिक रूप से है sodium sulphate, nickel sulphate, iron sulphate या कॉपर सल्फेट। तो देखो नीला थोथा का फॉर्मूला क्या बताया था अभी मैंने आपको, C U S O four dot N H two हो। तो ये आपके क्या है यहाँ पर कॉपर सल्फेट हुआ नहीं हुआ? आंसर आ जाएगा ऑप्शन द। ठीक है, फॉर्मूला से, रासायनिक नाम से, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन से सीधे क्वेश्चन आते हैं आपके यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब हम सेब को टुकड़ों में काटते हैं तो कुछ समय बाद उसकी सतह का रंग जो है वो भूरा हो जाता है, ये कौन सा परिवर्तन है? भौतिक, रासायनिक, भौतिक और रासायनिक दोनों, या तो भौतिक है या रासायनिक है। तो देखो जब आप सेब को काट के रख देते हो या किसी भी फ्रूट को काट के रख देते हो तो उसका कलर परिवर्तित हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर हो जाती है केमिकल रिएक्शन। अब केमिकल रिएक्शन हो रही है, रासायनिक अभिक्रिया हो रही है और उसी के परिणाम स्वरूप क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन। तो यहाँ पर ये कौन सा परिवर्तन हो गया? रासायनिक परिवर्तन। आंसर आ जाएगा अपना ऑप्शन ब। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा उत्प्रेरण का प्रकार नहीं है? समांगी, विषमांगी, कृत्रिम या एंजाइम उत्प्रेरण। देखो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी? उत्प्रेरण की। उत्प्रेरण क्या होते हैं? जो कि रासायनिक आपकी कोई भी अभिक्रिया हो रही है उसमें अगर इनको डाल दिया जाए तो यहाँ पर इसकी रेट ऑफ रिएक्शन को परिवर्तित कर देते हैं। ठीक है, अभिक्रिया की दर को प्रभावित करते हैं। अब ये रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते। समांगी, विषमांगी और एंजाइम उत्प्रेरण, ये तीन प्रकार होते हैं इसके, लेकिन कृत्रिम उत्प्रेरण का कोई प्रकार नहीं होता। आंसर आएगा ऑप्शन स। ठीक, चलिए संपूर्ण सौर ऊर्जा जो उत्पादकों के माध्यम से सजीव तंत्र में प्रवेश करती है और अंत में वायुमंडल में पुनः चली जाती है, तो यहाँ पर ये किस रूप में जाती है? स्थितिज ऊर्जा के रूप में, प्रकाश ऊर्जा के रूप में, या प्रकाश के रूप में, ऊष्मा के रूप में, या कार्बनिक पदार्थों के रूप में। देखो उत्पादक क्या है आपके? पेड़ पौधे हैं। ये क्या कर रहे हैं? जो आपके सूर्य है उससे इस ऊर्जा को परिवर्तित कर रहे हैं रासायनिक ऊर्जा में। ठीक, अब उत्पादकों से जो ऊर्जा है वो कहाँ जाती है? उपभोक्ताओं की ओर जाती है। केवल 10% ऊर्जा का ही हस्तांतरण होता है एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर। बाकी की ऊर्जा का क्या? तो बाकी की ऊर्जा जो है वो एनवायरनमेंट में रिलीज कर दी जाती है और ये किसके नियम पे आधारित है? ऊष्मा गतिकी के नियम पर। तो किस रूप में इसका उत्सर्जन होता है? ऊष्मा के रूप में। आंसर आएगा अपना ऑप्शन स। ठीक है, और ऊर्जा का जो 10% नियम है ना कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर केवल और केवल 10% ऊर्जा जाती है। ये किसने दिया यहाँ पर? ये 10% नियम जो है वो दिया लिंडेमान ने। 10% नियम एक साइंटिस्ट के द्वारा दिया गया, नाम है लिंडेमान। ठीक भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सी भौतिक परिवर्तन में नहीं होता है? क्वेश्चन मार्क कर लेना, पूछा क्या है जो भौतिक परिवर्तन के अंदर नहीं होगा। आकृति में परिवर्तन, नए पदार्थों का बनना, रंग में परिवर्तन या घनत्व में परिवर्तन। तो क्या नया पदार्थ बनता है भौतिक परिवर्तन में? नहीं, केवल भौतिक अवस्था परिवर्तित होती है, तो उसमें रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती, यानी कि नए पदार्थों का बनना भौतिक परिवर्तन के अंदर नहीं होता। ठीक, चलिए, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन एक उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन को जोड़कर संतृप्त हाइड्रोकार्बन बना है, यह उत्प्रेरक क्या हो सकता है? लोह धातु, आयरन ऑक्साइड, निकल धातु या सक्रिय कार्बन। इसको समझो, देखो अपनी एक रिएक्शन होती है जिसको हम कहते हैं हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। देखो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंदर क्या आते हैं आपके एल्कीन और एल्काइन, जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में होता है या तो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड। तो हमने क्या किया यहाँ पर, क्या ले लिया, ये एल्कीन ले लिया, ठीक, इसकी कर दी संयोजकता पूरी हर एक कार्बन की, ठीक है जी। अब देखो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, जो वानस्पतिक तेल होते हैं वो आपके असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं। अब इनको हमें संतृप्त में चेंज करना है, इनके कार्बन कार्बन के बीच में लेना है कि केवल क्या, सिंगल बॉन्ड। तो ये देखो कार्बन कार्बन के बीच में आ गया सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर आर मौजूद थे दो, ठीक है, आर का मतलब क्या है यहाँ पर, एल्किल श्रृंखला है, ठीक। अब यहाँ पर क्या किया, हाइड्रोजनीकरण किया, यानी कि हाइड्रोजन जोड़े ना, तो देखो एक हाइड्रोजन इधर लग गया, एक हाइड्रोजन इधर लग गया, तो हो गई कार्बन की संयोजकता पूरी। अभी उत्प्रेरक की उपस्थिति में होती है, या तो वो निकल उत्प्रेरक होता है या फिर पैलेडियम, या तो एन आई या पीडी, है ना, निपड़, ऐसे कर लो याद, तो निकल या पैलेडियम की उपस्थिति में होता है। अब देखो खाने के लिए ना असंतृप्त हाइड्रोकार्बन वाले जो तेल होते हैं ना वो ज्यादा अच्छे होते हैं, जैसे कि वानस्पतिक तेल। तो फिर आप कहोगे क्यों चेंज किया, तो ये जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है इनको स्टोर करना इजी होता है इसीलिए। तो आंसर क्या आ जाएगा अपना, निकल धातु, आंसर आएगा ऑप्शन स। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है। देखो रासायनिक परिवर्तन कौन सा नहीं है, लोहे में जंग लगना, अरे लोहा ऑक्सीजन और नमी के साथ रिएक्ट करके आयरन ऑक्साइड बना लिया, पूरी पूरी रिएक्शन हो रही है, ये तो रासायनिक परिवर्तन है। मैग्नीशियम रिबन का दहन, तो यहाँ पर मैग्नीशियम को जलाया तो क्या बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, ठीक है, MgO।
तो ये भी क्या आपके रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का जलना, तो मोमबत्ती भी जलेगी, यहाँ पर ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगी, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, ये रासायनिक परिवर्तन है। तो कौन नहीं है आपका मोम का पिघलना? क्यों नहीं है रासायनिक परिवर्तन? क्योंकि देखो जो मोम पिघला है उसको हम वैक्स को इकट्ठा करके फिर से उस मोमबत्ती को बना सकते हैं। तो यहाँ पर पिघलना, जमला, जमना, संघनन, ऊर्ध्वपातन, ये सब क्या है आपके भौतिक परिवर्तन के अंदर आते हैं। आंसर आ जाएगा ऑप्शन द। अगला क्वेश्चन देखो, अम्ल क्षार के साथ अभिक्रिया करके लवण और पानी बनाता है, इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? संयोजन, उदासीनीकरण, अपचयन या अपघटन। तो देखो संयोजन में कैसे बताया था मैंने, एक लड़का है एक लड़की है, उनकी शादी हुई, उन्होंने मिलकर आपके एक कपल बना लिया, तो ये क्या हो गई, संयोजन अभिक्रिया हो गई। ठीक, अब देखो उदासीनीकरण अभिक्रिया में क्या होगा कि मान लो कि दो लोग लड़ाई कर रहे हैं, एक ने भी जोर से मुक्का मारा, दूसरे ने भी जोर से मुक्का मारा, एक दूसरे के प्रभाव को क्या कर दिया, नष्ट कर दिया। तो देखो एक एग्जाम्पल, जैसे मेरे पास क्या है, प्रबल अम्ल हाइड्रोक्लोरिक एसिड, प्रबल क्षार सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। अब क्या हुआ इसमें कि इसने, ये भी प्रबल अम्ल है और ये प्रबल क्षार है, दोनों ने एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर दिया और एक उदासीन लवण बनाया NaCl। ये क्या हो गया, लवण, और साथ में क्या बन गया, H2O जल। ठीक है, तो अम्ल क्षार के साथ अभिक्रिया करके लवण और पानी बना रहा है, एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर रहे, उदासीन कर रहे, इसलिए कौन सी रिएक्शन हो गई, उदासीनीकरण अभिक्रिया। अपचयन के अंदर क्या होगा, ऑक्सीजन निकलेगी, हाइड्रोजन जुड़ेगी। अपघटन में क्या होगा, देखो जिनकी शादी हुई थी, बुआ फूफा किसी ने क्या किया, थोड़ी सी आग लगा दी, दोनों का डिवोर्स हो गया। यानी कि ए भी है उसको ताप, ऊष्मा और आपके सूर्य प्रकाश इनकी उपस्थिति की वजह से वो दो या दो से ज्यादा उत्पादों में अपघटित हो गए, दोनों अलग अलग हो गए, यानी उसको अपन कहते हैं अपघटन अभिक्रिया। अब इसमें हम तापीय अपघटन भी देखते हैं, साथ के साथ प्रकाशीय अपघटन और वैद्युत अपघटन भी देखते हैं। ठीक है, आंसर आ जाएगा ब। अगला क्वेश्चन देखिए, फिनोप्थेलिन क्षारीय माध्यम में घोल को किस रंग में बदल देता है? गुलाबी, पीला, लाल या भूरा? फिनोप्थेलिन क्या है? देखो यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, कुछ ऐसे इंडिकेटर्स की। इंडिकेटर्स को हम कहते हैं सूचक। ये हमारे ना रिश्तेदार है, रिश्तेदार भी जैसे जिसकी साइड जाते हैं वैसे अपना रंग परिवर्तित कर लेते हैं, ये भी ऐसे ही है, अलग अलग माध्यम में जाएंगे तो अपना रंग परिवर्तित करते रहते हैं। तो देखो अम्लीय माध्यम में जाएंगे तब अलग कलर होगा, क्षारीय माध्यम में जाएंगे तब अलग कलर होगा। प्राकृतिक सूचक की अगर हम यहाँ पर बात करें तो उसमें क्या आ जाता है, जैसे कि हल्दी है, आप मान लो खाना खा रहे हो, सब्जी गिर गई व्हाइट शर्ट पे, हल्दी है उसमें, हल्दी लग गई। अब आपने कपड़े धोने के साबुन से उसको धोया, तो जितने भी सोडे आपके होते हैं वो सब क्षारीय प्रकृति के होते हैं। तो हल्दी पे जैसे ही वो साबुन लगाना तो हल्दी क्षारीय माध्यम में कैसी हो जाती है, लाल भूरे से रंग की हो जाती है। तो आपने देखा होगा वो दाग ऐसे ही थोड़ा सा लाल भूरा सा हो जाता है, है ना। तो वो आपके क्या है, सोडा क्षारीय है और हल्दी यहाँ पर प्राकृतिक सूचक में आ जाती है। ऐसे ऐसे ही इसके अंदर लिटमस आ जाता है और लाल पत्ता गोभी आती है। जब हम बात करते हैं संश्लेषित सूचक की, यानी कि मानव के द्वारा निर्मित है, जैसे कि यहाँ पर फिनोफ्थेलिन हो गया, आपके यहाँ पर मिथाइल ऑरेंज हो गया। फिनोफ्थेलिन जो है वो अम्लीय माध्यम में तो रंगहीन और क्षारीय माध्यम के अंदर कैसी, गुलाबी। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन अ। ठीक है, तो ये कलर देती है इसमें। क्लियर सभी को? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अभिक्रिया Na2SO4 यानी कि सोडियम सल्फेट की रिएक्शन कराई बेरियम क्लोराइड के साथ, तो बेरियम सल्फेट बना और सोडियम क्लोराइड बना, तो ये कैसी अभिक्रिया है? अपचयन है, संयोजन है, अपघटन है, द्विविस्थापन है। देखो कैसे समझा रखा है मैंने आपको, इसकी टोपी इसके सर, ठीक है, और इसकी टोपी इसके सर, यानी कि आयन एक्सचेंज हो रहे हैं। तो देखो इसका Na उसके Cl के साथ चला गया, इसका SO4 यानी कि सल्फेट उसके बेरियम के साथ चला गया, तो आपके बेरियम सल्फेट बना और सोडियम क्लोराइड बना, आयन एक्सचेंज हुए, इसकी टोपी उसके सर, इसकी टोपी उसके सर, तो ये क्या हो गई आपकी द्विविस्थापन अभिक्रिया, डबल डिस्प्लेसमेंट। ठीक, आंसर आ जाएगा ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पारदर्शी साबुन बनाने के लिए साबुन को घोलने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? इथेनॉइक एसिड, इथेनॉल, बेंजीन या प्रोपाइलीन? बताइए क्या आंसर आएगा। यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पारदर्शी साबुन बना रहे हैं, तो साबुन को घोलने के लिए कौन सा रसायन इसका प्रयोग करते हैं इसमें? इथेनॉल का। आंसर आएगा ऑप्शन ब। फॉर्मूला क्या होता है इसका? C two H five O H. Ethanoic acid का एथ कितने नंबर पे आता है? दो नंबर पे, यानी कि दो कार्बन होंगे। ऑइक एसिड लग रहा है यानी कि COOH ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप, तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है? C H three C O O H. Clear? और बेंजीन का फॉर्मूला तो सी सिक्स एच सिक्स आपको पता ही है सबको, है ना। चलिए आंसर आ गया ऑप्शन ब। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन लाल लिटमस को नीला कर देगा? सिरका, बेकिंग सोडा, नींबू का रस, मृदु पे। सीधा उठ सकता है ये क्वेश्चन। कैसे?
देखो जब हम चारों ऑप्शंस पे गौर कर रहे हैं तो सिरका भी अम्ल है, नींबू का रस भी अम्ल है, मृदु पेय उसमें कार्बोनिल अम्ल होता है, तो ये तीनों तो अम्ल है, लेकिन बेकिंग सोडा जो है NaHCO3, sodium hydrogen carbonate, वो तो आपके क्या है, क्षार है ना, तो आंसर तो यही सबसे ऑड है, अलग है, तो आंसर तो ये आना चाहिए। फिर भी एक ट्रिक हमें याद करनी थी, ट्रिक क्या थी, बी ए आर बार, ठीक। अब देखो ब्लू लिटमस जो है वो चेंज हो जाता है किसमें, रेड लिटमस में, कब, अ, अम्ल की उपस्थिति में, एसिड की उपस्थिति में, ठीक। अब यहाँ पर तो उल्टा दे रखा है, लाल लिटमस जो है वो चेंज हो रहा है ब्लू में, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, बेस आएगा, क्षार आएगा। तो कौन क्षार है इसमें से, बेकिंग सोडा है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन ब। क्लियर। देखो बेकिंग सोडे का फॉर्मूला होता है NaHCO3, इसको किस में काम में लेते हैं, एंटासिड के रूप में। जैसे मान लो कभी पेट में दर्द हो रहा है, यानी कि एसिडिटी हो रही है, है ना, आ, कोई दवाई लेने जाने का वक्त नहीं है, तो क्या करो, घर में बेकिंग सोडा होगा उसको घोलो और पी जाओ, एसिडिटी समाप्त हो जाएगी, क्योंकि वो भी तो क्षारीय माध्यम है, एक तरीके से क्षारीय पदार्थ है, ठीक। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ब। अगला क्वेश्चन देखिए, ऊर्ध्वपातन का गुण पाया जाता है सोडियम क्लोराइड में, कैल्शियम क्लोराइड में, अमोनियम क्लोराइड में या मैग्नीशियम क्लोराइड में। देखो अगर हम बात करें ऊर्ध्वपातन की, ऊर्ध्वपातन होता है जैसे कि कोई भी ठोस चीज है डायरेक्ट उड़ जाए, गैस में परिवर्तित हो जाए, उसको कहते हैं ऊर्ध्वपातन। जैसे कपूर है, खुला छोड़ दो उड़ जाएगा, है ना। तो ये किसके साथ होता है, अमोनियम क्लोराइड के साथ। आंसर आएगा अपना ऑप्शन स। देखो आ, सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला कैसे बनाएंगे, NaCl बनता है। ये क्या है, एक आपके आयनिक यौगिक है। आयनिक यौगिक का मतलब होता है जब धातु अपना इलेक्ट्रॉन अधातु को दे देती है, तो सोडियम क्या है, धातु, क्लोरीन क्या है यहाँ पर, अधातु। तो सोडियम जो अपना एक इलेक्ट्रॉन है वो क्लोरीन को दे देती है, तो सोडियम पर तो धनात्मक आवेश और क्लोरीन पे ऋणात्मक आवेश आता है जब हम इसको आयनों में तोड़ते हैं तो। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया। अगर हम कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मूला बनाते हैं तो वो आपके CaCl2 होता है। क्यों होता है इसमें CaCl2? क्योंकि देखो कैल्शियम जो है वो दो अपने बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है। क्लोरीन को तो अपना अष्टक पूर्ण करने के लिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये दो क्लोरीन को एक एक अलग अलग इलेक्ट्रॉन दे देगा, इसीलिए यहाँ पर दो क्लोरीन आई ना, इसीलिए अपन CaCl2 लिखते हैं। ठीक, आई बात समझ में यहाँ पे? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, श्वसन की क्रिया है ऊष्मा शोषी अपचयन, ऊष्मा क्षेपी अपचयन, ऊष्मा शोषी ऑक्सीकरण या ऊष्मा क्षेपी ऑक्सीकरण।
देखो यहाँ पे दो चीजें पता होनी चाहिए, या तो ऊष्मा क्षेपी है या ऊष्मा शोषी है, या और आपके ऑक्सीकरण है या फिर अपचयन है। पहले एक चीज को हम पता करते हैं जिससे दो ऑप्शंस तो यहाँ से हटे कम से कम, ठीक। देखो श्वसन में क्या होता है, आपने सांस ली तो आपके अंदर जो ग्लूकोज है यानी कि सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, वो क्या होगा, इस ग्लूकोज से पहले पायरुवेट में चेंज होगा, ठीक। अब ये पायरुवेट से फिर ऑक्सीजन जब हम अंदर लेते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा में ब्रेकडाउन हो जाता है और ये ऊर्जा जो है वो एटीपी की फॉर्म में रहती है। ये आपके श्वसन की प्रक्रिया है। अब देखो अगर अभिकारक के साथ ऊर्जा लिखी हुई है ना तो ऊष्मा शोषी हुई, ठीक, और अगर उत्पाद के साथ ऊर्जा लिखी हुई है तो ऊष्मा क्षेपी हुई। तो यहाँ पे उत्पाद के साथ लिखी हुई है, ये प्रोडक्ट बना आपका, ये अभिकारक है, ये प्रोडक्ट है यानी कि उत्पाद है, इसके साथ लिखी है यानी कि ये क्या हो गई यहाँ पर ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम है। तो ऊष्मा शोषी वाले तो दोनों चीजों को हम हटा सकते हैं सीधे सीधे। देखो 50% काम अपना यहाँ हो गया। अब अपने पास दो ऑप्शन है, ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम तो ये है, अब ऑक्सीकरण है या अपचयन है इसका पता लगाना है। तो देखो ऑक्सीकरण है अपचयन, ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण, और यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही तो ये सारी चीजें हो रही है, ऑक्सीजन जुड़ रही है तभी तो ये अपघटित हो रहा है यहाँ पे, है ना। तो ऑक्सीजन जुड़ रही है इसीलिए कैसा प्रक्रम है, ऊष्मा क्षेपी ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, ठीक है। तो ये आपका कैसा श्वसन है, वायवीय श्वसन। क्लियर सभी को? आंसर आ जाएगा ऑप्शन ड। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन देखो जी, भोजन का पाचन, बर्फ का पिघलना, कोयले का जलना या प्रकाश संश्लेषण। जितनी भी जैविक प्रक्रियाएं हैं, पाचन है, श्वसन है, उत्सर्जन, जितनी भी जैविक प्रक्रियाएं हमारे शरीर के अंदर चल रही है सब रासायनिक परिवर्तन है। क्योंकि जो चीज आपने खा ली तो क्या आप जो खाई है वो वापस ला सकते हो क्या? आप तो वो पच के ही निकलेगा बाहर अगले दिन, है ना। तो भोजन का पाचन तो आपके क्या हो गया, रासायनिक परिवर्तन। बर्फ का पिघलना, पिघलना, जमना, संघनन, ऊर्ध्वपातन, ये सब आपके क्या है, भौतिक परिवर्तन। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ब। कोयले का जलना, जलने के लिए चाहिए ऑक्सीजन यानी कि केमिकल रिएक्शन हो रही है। प्रकाश संश्लेषण में भी क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का अवशोषण हो रहा है, और आपके यहाँ पर क्या बन रहा है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स यानी कि ग्लूकोज बन रहा है, और यहाँ पर ऑक्सीजन रिलीज हो रही है और वाटर, ठीक है। तो ये आपके क्या है यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण है, पूरी केमिकल रिएक्शन हो रही है यहाँ तो, तो रासायनिक परिवर्तन है, ठीक। चलिए क्या होता है जब एक लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में 20 मिनट तक डुबो दिया जाता है? देखो क्या है, लोहे की कील है यानी कि Fe आयरन है और कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है, तो लोहे की कील का रंग भूरा हो जाएगा और कॉपर सल्फेट का नीला रंग फीका पड़ जाएगा। लोहे की कील का रंग सफेद हो जाएगा या कॉपर सल्फेट विलयन का नीला रंग भूरा पड़ जाएगा। लोहे की कील का रंग आसमानी हो जाएगा, कॉपर सल्फेट का विलयन नीला रंग भूरा पड़ जाएगा। लोहे की कील का रंग अपरिवर्तित रहेगा, कॉपर सल्फेट का नीला रंग फीका पड़ जाएगा। अब क्वेश्चन देखे ना, घबराना नहीं है इतना बड़ा सा, बहुत सिंपल सा यहाँ पे ये क्वेश्चन है। देखो जब हम एक अभिक्रियाशीलता की बात करते हैं तो देखो ट्रिक याद करो, क्या ट्रिक है? केदार नाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन होगा आगे आएगा, कौन होगा आगे आएगा। ये क्या है? अभिक्रियाशीलता। जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो अभिक्रियाशीलता क्या होती जाती है? कम होती जाती है, यानी कि ऊपर वाले जो तत्व है ज्यादा अभिक्रियाशील है, नीचे वाले कम है। अब देखो कॉपर सल्फेट CuSO4 का सोल्यूशन जो होता है वो नीले रंग का होता है, उसमें हमने डाल दी क्या? आयरन की कीलें। अब देखो आयरन अभिक्रियाशीलता में कहाँ आ रहा है? ऊपर, और कॉपर कहाँ आ रहा है? नीचे, यानी कि कम अभिक्रियाशील कौन हुआ? Cu। ये आयरन क्या करेगा भाई जी, इसको लात मार देगा अब, है ना। तो देखो इसकी जगह पे आके बैठ गया, यानी कि फेरस सल्फेट बन गया FeSO4 और कॉपर यहाँ से निकल गया। कौन सी अभिक्रिया है? विस्थापन अभिक्रिया। तो देखो यहाँ पर ये आयरन इसमें आ गया तो इसका रंग परिवर्तित हो जाएगा, ये नीला रंग था तो ये फीका पड़ जाएगा, और जो लोहे की कीलें थी उस पे कॉपर जमा हो जाता है ऊपर, है ना, तो वो भूरा हो जाएगा, कॉपर भूरे रंग का होता है। तो जो लोहे के कीले हैं उनका रंग तो कैसा हो गया? भूरा, और विलयन का जो नीला रंग है वो कैसा हो गया? मलिन पड़ गया। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा अपना? ऑप्शन आंसर आएगा। अभिक्रिया है विस्थापन अभिक्रिया। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन, रासायनिक रूप से जंग होती है आयरन क्लोराइड, आयरन ऑक्साइड, धूल का मिश्रण या आयरन सल्फेट। आयरन किसके साथ रिएक्शन कर रहा है? ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो आयरन ऑक्साइड ही बनाएगा ना। आंसर क्या आएगा अपना यहाँ पर? आयरन ऑक्साइड Fe2O3, ये आपकी क्या है यहाँ पर? जंग है। अब देखो अगर हम यहाँ पे बात करें ना, आयरन तो किसकी वजह से संक्षारित होता है? आपके ऑक्सीजन की वजह से। आ, चांदी की जो चीजें होती हैं उसको आप खुला ऐसे छोड़ दोगे तो वो काला पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि चांदी जो है वो रिएक्ट करती है सल्फर के साथ और सिल्वर सल्फाइड बनाती है Ag2S। ठीक है, यहाँ पर तो ये आपके सिल्वर सल्फाइड की वजह से ही आपके चांदी काली पड़ती है, इसीलिए मम्मी ना जेवरों को रुई के अंदर रखती है। जो आपके कॉपर होता है उस पर ग्रीन लेयर चढ़ जाती है, ग्रीन परत, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करता है। ठीक है, यहाँ पर अपना आंसर है ब।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से एक ऑक्सीकारक कौन है? KMnO4 जिसको हम बोलते हैं potassium permanganate, SO2 sulphur dioxide, hydrogen sulphide S2S, या इनमें से कोई नहीं। ऑक्सीकारक क्या होते हैं? देखो सामने वाले का तो ऑक्सीकरण करेंगे और खुद अपचयित हो जाते हैं, वो होते हैं ऑक्सीकारक। तो यहाँ पर KMnO4 जो है पोटेशियम परमैंगनेट, ये ऑक्सीकारक एजेंट है। और एक और आप याद रखिए K2Cr2O7 potassium dichromate, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड किसके लिए उत्तरदायी है? अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी। जैसे कि इंडस्ट्री वगैरह से निकला, जलवाष्प के साथ अभिक्रिया किया, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाया, अब ये वर्षा जल के साथ मिक्स होते हैं, उसकी पीएच को कम कर देंगे। पीएच कम हुई यानी कि अम्लीयता होगी उसमें, तो उसको हम कहते हैं फिर अम्लीय वर्षा, एसिड रेन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, CaCO3 calcium carbonate, इसकी अभिक्रिया सल्फ्यूरिक एसिड से करा दी। देखो कैल्शियम कार्बोनेट है यानी कि धातु कार्बोनेट है अपने पास, और अम्ल है H2SO4 sulphuric acid. कौन सी गैस निकलेगी? देखो जहां पे भी इस क्वेश्चन को करना ही नहीं है अपन को, क्यों, सीधे उड़ाना है। जहां पर भी कार्बोनेट हो ना CO2 निकलेगी, जहां पे भी कार्बोनेट हो क्या निकलेगी? CO2 निकलेगी। तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी नहीं निकलेगी? सा आंसर लगा दो, पूरी रिएक्शन को करने की जरूरत ही नहीं। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे हास्य या लाफिंग गैस कहते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को, मीथेन को, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को या नाइट्रस ऑक्साइड को? तो हास्य लाफिंग गैस जो है वो आपके होती है N2O nitrous oxide. Answer आएगा option the. Carbon dioxide CO2, methane CH4, chlorofluorocarbon CFC और N2O nitrous oxide. पता है ये चारों जो गैस होती है ना वो किसके लिए भी उत्तरदायी होती है? ये आपकी ग्रीन हाउस गैस है, हरित ग्रह प्रभाव के लिए जो उत्तरदायी यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस है ना, पृथ्वी का तापमान जो बढ़ रहा है वो आपके इन गैसेस की वजह से बढ़ रहा है। सबसे ज्यादा जो योगदान है उसमें किसका है? कार्बन डाइऑक्साइड का। तो ये चारों क्या है आपकी ग्रीन हाउस गैस। क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से ओजोन का डिप्लीशन हो रहा है, है ना, ओजोन लेयर जो है ना वो पतली हो रही है, उसका अवक्षय हो रहा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से। एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन का अणु ओजोन के एक लाख अणुओं को नष्ट कर सकता है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लोहे से बनी वस्तु पे जंग लगना क्या कहलाता है? संक्षारण भौतिक और रासायनिक परिवर्तन है, विघटन भौतिक परिवर्तन है, संक्षारण रासायनिक परिवर्तन है, विघटन रासायनिक परिवर्तन है। सबसे पहले तो ये पता करो भौतिक है रासायनिक है। जंग लग रही है तो जंग तो ऑक्सीजन और आपके वायु यानी कि वायु में उपस्थित ऑक्सीजन और नमी से अभिक्रिया कर रही है, रिएक्शन हो रही है, तो है तो रासायनिक परिवर्तन। तो जिसमें भी भौतिक लिखा है पहले तो वो ऐसे ही हट जाएगा, दो ऑप्शंस तो ऐसे ही हट गए, फिफ्टी परसेंट काम हो गया अपना।
ऐसे ही करे क्वेश्चंस को, उनको एलिमिनेट करना सीखिए ऑप्शंस को, तो अपना आंसर निकल के आ जाता है। अब देखो, क्या ये विघटन है, क्या ये संक्षारण है? धातु खराब हो रही है, उसकी रस्टिंग हो गई, यानी कि जो लोहा है उस पे जंग लग गई, उस पे रस्टिंग हो गई आयरन पे, तो क्या जंग लगी धातु को वापस आप वैसा बना सकते हो, पुराना लोहा ला सकते हो? नहीं ना। तो ये क्या है, संक्षारण है और एक रासायनिक परिवर्तन है, धातु खराब हो जाती है, उसको आंसर आएगा ऑप्शन स। विघटन तो क्या होगा, टूटना होगा, तो इसमें टूट थोड़ी रहा है, है ना, इसमें तो जुड़ रहा है। चलिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए भौतिक रासायनिक परिवर्तन से, कौन सा कथन सही है? जिंक ऑक्साइड है, कार्बन के साथ रिएक्ट कर रहा है, जिंक और कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है, तो जिंक ऑक्साइड का अपचयन हो रहा है, कार्बन का उपचयन हो रहा है, कार्बन का प्रपचयन हो रहा है, या जिंक ऑक्साइड उपचयन हो रहा है। देखो, जिसमें से ऑक्सीजन निकल रही है, ऑक्सीजन का निकलना अपचयन, तो जिंक ऑक्साइड से ऑक्सीजन निकल रही है ना कि जिंक से, तो जिंक ऑक्साइड का क्या हो रहा है, अपचयन, यानी कि पहला वाला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा देखो, जिसमें ऑक्सीजन यहाँ पर, जिसमें से ऑक्सीजन निकल गई वो तो अपचयन हो गया, जिसमें ऑक्सीजन जुड़ रही है उसका ऑक्सीकरण या उपचयन होगा। तो कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ रही है, कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है, ना कि कार्बन मोनोऑक्साइड में ऑक्सीजन जुड़ रही है। तो यहाँ पे कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ रही है, यानी कि इसका क्या हो रहा है, उपचयन हो रहा है, ठीक। तो दूसरा वाला ठीक है, तो ए और बी अपने यहाँ पर सही है, आंसर आएगा ऑप्शन अ, ठीक है। तो जिसमें से निकल रही है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और जिसमें जुड़ रही है उस चीज पे आपको फोकस करना है। कई बार क्या होता है, ऑप्शंस उल्टे दे देता है यहाँ पे, जैसे क्या लिख देता है कि जिंक का अपचयन हो रहा है, फिर हम उसको सही कर देते हैं। तो ये चीज आपको विशेष यहाँ पर ध्यान रखनी है, क्लियर। तो आज की इस क्लास में हमने टॉपिक कवर किया है भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। इन क्वेश्चंस को कर लो, कहीं कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। चलिए, अब ऐसे ही इन्हीं वीडियो क्लासेस के अंदर हम मिलेंगे और आपके साइंस के सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। धन्यवाद।